दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एक रोमांटिक कॉमेडी वीडियो को। इस वीडियो में हमें एक लड़की की कहानी देखने को मिलेगी, जो काफ़ी मासूम होती है, लेकिन धीरे धीरे उसे गंदी चीज़ों की आदत लग जाती है। इसके बाद क्या होता है, वो हम जानेंगे आज की इस एक्सप्लेनेशन में। दोस्तों, आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, उस मूवी का नाम है यस गॉड यस, और ये मूवी 2019 में रिलीज़ हुई थी। मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम एक लड़की को देखते हैं, जिसका नाम एलिस है, जो कि एक कैथोलिक स्कूल में पढ़ती है और ये स्कूल रूल्स के मामले में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। यहाँ लड़कियों की स्कर्ट की लेंथ एक स्केल से मेजर करी जाती है। एलिस देखने में काफ़ी मासूम होती है, लेकिन उसके अंदर सब कुछ जानने की बहुत इच्छा होती है। स्कूल में सेक्स एजुकेशन को लेकर एक क्लास चल रही होती है। वहाँ हम लोग एक टीचर को देखते हैं, जिसका नाम मर्फी होता है। वो टीचर इन लोगों को समझा रहा होता है कि शादी से पहले सेक्स करना पाप है और भगवान ने सेक्स सिर्फ़ इसलिए बनाया है ताकि हम अपनी जनरेशन को आगे बढ़ा सकें। यानी कि मर्फी इन लोगों को समझा रहा होता है कि सेक्स सिर्फ़ बच्चे पैदा करने के लिए है और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। तभी उनमें से एक लड़का मास्टरबेशन के बारे में पूछता है। तब मर्फी उन लोगों को समझाता है, शादी से पहले ऐसा कुछ भी करना गॉड के प्लान के खिलाफ है और ऐसा कुछ भी करना पाप है। और तुम लोग एक बात हमेशा याद रखना कि गॉड तुम्हें हमेशा देख रहा है। स्कूल के बाद हम एलिस को देखते हैं, जिसकी बेस्ट फ्रेंड उससे मिलने के लिए आती है। उसकी बेस्ट फ्रेंड का नाम लोरा है और ये दोनों बातें करना शुरू कर देते हैं। एलिस उससे पूछती कि क्या तुम्हें ये सब कुछ पहले से पता था कि मास्टरबेशन करना पाप है? वो कहते कि हाँ, मुझे पहले से सब कुछ पता था। एलिस उससे कहती है कि मुझे ये सब कुछ जानने की बहुत इच्छा होती है। इसके बाद एलिस अपने घर आ जाती है और कंप्यूटर में एक मैसेंजर ऐप ओपन करती है। तभी वो देखती है उसके पास एक मेल आया है और वो एक ऐसा आदमी का मेल होता है जो कुछ अडल्ट फ़ोटोज़ एलिस को भेजता है। एलिस उन फ़ोटोज़ को देखकर जल्दी से अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को बंद कर देती है, लेकिन कुछ देर बाद उसे उन फ़ोटोज़ को देखने की इच्छा होने लगती है, जिसके बाद वो उन सारी फ़ोटोज़ को देखने लगती है। तभी उस आदमी का एक और मैसेज एलिस के पास आता है। वहाँ वो लिखता है ए एस एल, लेकिन एलिस को इसका मतलब नहीं पता था। इसका मतलब जानने के लिए वो उस आदमी से पूछती है। तब वो आदमी बताता है कि इसका मतलब है ए सेक्स एंड लोकेशन। तब एलिस इसका जवाब देती है। वो आदमी एलिस से उसकी एक फ़ोटो माँगता है, जिस पर एलिस उसे अपनी फ्रेंड की फ़ोटो दे देती है। वो आदमी रिप्लाई करता है कि तुम देखने में काफ़ी सुंदर हो। इसके बाद वो आदमी एलिस को एडल्ट मैसेज करना शुरू कर देता है। एलिस को उस आदमी की बहुत सी बातों का मतलब समझ नहीं आ रहा होता है, लेकिन वो इन सब चीज़ों को जानना चाहती थी। तभी वो आदमी उसे एक और एडल्ट इमेज भेजता है और वो आदमी उससे पूछता है, are you touching yourself? Alice जब ये सुनती है तो उसे काफ़ी अजीब लगता है और वो अपनी क्यूरियोसिटी के लिए अपने आप को छूने लगती है। जब वो ऐसा करती है तो उसे काफ़ी अजीब लगता है। तभी उसे अचानक अपने मोम की आवाज़ सुनाई देती है, जिसके बाद वो अपने कंप्यूटर को बंद करके वहाँ से चली जाती है। अगले दिन स्कूल में एलिस अपनी फ्रेंड लोरा के साथ लंच कर रही होती है। तभी एक लड़की उसके पास आती है, जिसका नाम बैथ होता है। बैथ एलिस से कहती है कि मैं बिलीव नहीं कर सकती कि तुमने लोरा के पार्टी में वैट का सला टोस किया है। उसकी बातों पर लोरा को भी यकीन नहीं होता और वो एलिस से पूछती कि क्या तुमने सच में मेरी पार्टी में वैट का सला टोस किया है। एलिस उससे कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, मुझे तो इस वर्ड का मतलब भी नहीं पता। दोस्तों, वैट का सला टॉस करना क्या होता है वो हम आगे वीडियो में जानेंगे। बैथ इन दोनों को एक जगह के बारे में बताती है। बैथ कहती कि मैं लास्ट टाइम स्कूल की तरफ़ से वहाँ पर गई थी, वो जगह काफी स्पिरिचुअल है और तुम लोगों को भी एक बार वहाँ पर जाना चाहिए। मेरे वहाँ जाने के बाद मेरी लाइफ पूरी तरह से बदल गई है। यह सब बता के बैथ वहाँ से चली जाती है। इसके बाद एलिस एक चॉकलेट का रैपर निकालती है और उसे चाटने लगती है। एलिस को ऐसा करता देख वहाँ पास बैठे लड़के हंसना शुरू कर देते हैं। इसके बाद एलिस वहाँ से उठ करके चली जाती है।
लेकिन उसी वक्त उसके सामने इवेट और हैदर आते हैं और ये दोनों एलिस से बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं। एलिस को अपनी अडल्ट चैट के बाद खुद पर बहुत ज़्यादा गिल्ट फील हो रहा होता है और अपने इसी गिल्ट को दूर करने के लिए वो लोरा के साथ उस जगह पर जाने के लिए तैयार हो जाती है। अब एलिस अपने दोस्तों के साथ उस जगह पर पहुँच चुकी है। वहाँ वो एक लड़के को देखती है और अपनी फ्रेंड से पूछती है कि यह कौन है। लोरा बताती है कि अपने स्कूल का फुटबॉल टीम का कैप्टन है। एलिस उसे देखकर उसकी तरफ़ अट्रैक्ट होने लगती है। तभी एक लड़की एलिस के सामने आती है, जिसका नाम नीना है। नीना इन सबको इनका रूम दिखाती है और कहती है कि यहाँ पर फ़ोन और घड़ी अलाउड नहीं है। जिसके पास भी फ़ोन और घड़ी है, वो मुझे दे दो, मैं तुम्हें बाद में वापस दे दूँगी। एलिस उसे अपनी घड़ी दे देती है, लेकिन वो अपना फ़ोन अपने पास ही छुपा लेती है। इसके बाद ये लोग एक हॉल में जाते हैं, जहाँ मर्फी इन लोगों को ग्रुप्स में बांट देता है। एलिस की टीम का कैप्टन वही लड़का था, जिसे एलिस पसंद करने लगी थी, और इस बात से एलिस बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। जब सब लोग एक जगह पर बैठे होते हैं तो मर्फी इन लोगों से कहता है कि तुम्हें यहाँ पर गॉड ने बुलाया है, और यहाँ आकर तुम्हारे गॉड के साथ रिलेशन स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर सबको एक फॉर्म भरने के लिए दिया जाता है, जिसमें कुछ फीलिंग्स लिखी हुई थी। फिर मर्फी इन सबसे कहता है कि लास्ट ईयर से अब तक तुमने जो भी फीलिंग महसूस की है, तुम लोगों को उसे टिक करना है। जिसके बाद एलिस अपना फॉर्म भरना शुरू कर देती है और वो टर्न ऑन पर टिक कर देती है। लेकिन कुछ देर बाद वो उसे मिटाना चाहती थी, लेकिन वो इरेज नहीं होता। तभी फॉर्म भरने का टाइम खत्म हो जाता है, जिसके बाद वो टर्न ऑन को काट के अपना फॉर्म सबमिट कर देती है। इसके बाद नीना इन लोगों के सामने एक स्पीच देती है। वो बताती कि उसकी फैमिली उसे इग्नोर करती है, लेकिन यहाँ आने के बाद उसे ऐसा फील होता है जैसे वो अकेली नहीं है और गॉड उसके साथ हमेशा है। नीना की स्पीच सुनने के बाद वहाँ बैठे सारे लोग इमोशनल हो जाते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि रात को एलिस अपने फ़ोन में गेम खेल रही होती है, लेकिन तभी उसका फ़ोन वाइब्रेट करने लगता है। वो कुछ देर तक सोचती है और उसके बाद अपना फ़ोन अपने पजामे के अंदर डाल देती है, लेकिन ऐसा करने से उसे काफ़ी अजीब लगता है। नेक्स्ट वो सभी एक जंगल में घूम रहे होते हैं, लेकिन एलिस की नज़र क्रिस पर ही थी। तभी एक लड़की वहाँ पर गिरने वाली थी, लेकिन क्रिस उसे बचा लेता है। ये देखने के बाद एलिस भी गिरने का नाटक करने लगती है, जिसके बाद क्रिस उसके पास आता है और उसे अपनी गोद में उठाकर एक नर्स के पास ले जाता है। ये सब एलिस को बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद हमें एलिस को एक कमरे में दिखाया जाता है, जहाँ पर नीना उससे मिलने के लिए आती है, लेकिन तभी एलिस का फ़ोन वाइब्रेट करने लगता है और नीना को पता चल जाता है कि एलिस ने मुझसे झूठ कहा था कि उसके पास कोई फ़ोन नहीं है। इसके बाद नीना मर्फी के पास जाके उसे सारी बात बता देती है। मर्फी एलिस से कहता है कि हम लोग यहाँ पर कुछ हासिल करने के लिए आए हैं और तुमने हमारे रूल्स को ब्रेक किया है और इसकी सजा अब तुम्हें मिलकर रहेगी। मर्फी एलिस से कहता है कि तुम्हारी पनिशमेंट ये है कि तुम्हें इस पूरे कैंप को साफ़ करना है। इसके बाद एलिस अपने काम में लग जाती है और वो सारी जगह साफ़ सफ़ाई करने लगती है। सफ़ाई करते करते वो मर्फी के रूम में पहुँचती है, जहाँ उसे मर्फी का कंप्यूटर दिखता है। फिर वो मर्फी के कंप्यूटर में जाकर मैसेंजर ऐप ओपन करती है और पूछती है कि सेलेटोस का मतलब क्या होता है, लेकिन उसे बहुत सारे जवाब मिलते हैं जो सारे अलग अलग होते हैं, जिसके बाद वो कंप्यूटर की स्क्रीन बंद करके वहाँ से चली जाती है, लेकिन वो उसे शट डाउन करना भूल जाती है। रात को सारे स्टूडेंट मर्फी के सामने बैठे होते हैं। फिर मर्फी उन स्टूडेंट के घर से आए हुए लेटर्स को पढ़ता है, जिसे सुनकर सभी इमोशनल हो जाते हैं। इसके बाद वहाँ पर सभी लोग खाना खा रहे होते हैं। तभी वहाँ पर मर्फी आता है और सबसे कहता है कि तुम लोगों में से किसने मेरे कंप्यूटर में अडल्ट चैट की है, लेकिन कोई भी जवाब नहीं देता। मर्फी कहता है कि मुझे नहीं पता कि हरकत किसकी है, लेकिन याद रखना कि गॉड सब कुछ देख रहा है। इसके बाद मर्फी एलिस को अपने रूम में बुलाता है और उससे पूछता है कि तुम्हारा गॉड के साथ रिलेशन कैसा है, जिस पर एलिस कहती है कि अच्छा है। मर्फी उससे पूछता है कि तब तुमने फोन में टर्न ऑन पे टिक क्यों किया था, एलिस उससे कहती है कि ऐसा मैं बहुत पहले फील करती थी। मर्फी उससे पूछता है कि क्या तुम अब भी ऐसा फील करती हो? वो कहती है कि नहीं। इसके बाद एलिस अपने काम में बिज़ी हो जाती है। तभी वहाँ पर वेट आता है और सारा कचरा डस्टबिन के बजाय नीचे फेंक देता है। एलिस उससे पूछती है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? वेट कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरा ब्रेकअप होने वाला था। एलिस उससे कहती है कि मैंने ऐसा नहीं किया है, मुझे तो इस वर्ड का मतलब ही नहीं पता। तभी वहाँ पर मर्फी आता है और वेट को अपने साथ ले जाता है। इनके जाने के बाद एलिस फिर से अपने काम में लग जाती है। तभी वहाँ पर उसे एक बैंड मिलता है, जिस पर वेट का नाम लिखा हुआ था। वो उस बैंड को अपने पास रख लेती है और फिर से अपने काम में बिज़ी हो जाती है। लेकिन इसके बाद जो वो अपनी आँखों से खिड़की से बाहर देखती है, उसे अपनी आँखों पर बिलीव नहीं होता। वो देखती है कि नीना एक लड़के को किस कर रही है। ये सब देख के एलिस बहुत शॉक्ड हो जाती है और वो जाके ये सब बात लोरा को बताती है। लेकिन लोरा उसकी बातों पर यकीन नहीं करती। लोरा उससे कहती है कि तुम नीना के बारे में ऐसी गंदी बातें कैसे कर सकती हो? तुम्हें ऐसी अफवाह नहीं फैलानी चाहिए। इसके बाद वो एलिस से पूछती है कि पहले तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हारा कुत्ता कब मरा। एलिस लोरा से कहती है कि सबके पास कुछ ना कुछ स्टोरीज थी, लेकिन मेरे पास कोई भी स्टोरी नहीं थी, इसलिए मेरे मुँह में जो कुछ भी आया वो मैंने बोल दिया। फिर लोरा उससे कहती है कि तुम एक झूठी लड़की हो और मुझे ऐसा लगता है कि तुमने ही मर्फी के कंप्यूटर से अडल्ट चैट करी थी और तुमने ही सैलेड को टोस किया होगा। एलिस उससे कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और तुम्हें मेरी बात पर यकीन करना चाहिए, जिसके बाद लोरा वहाँ से चली जाती है। अब हम देखते हैं कि एलिस को काम करते हुए एक आइडिया आता है और वो वेट का बैंड मर्फी के कंप्यूटर के सामने रख देती है, जिसके बाद वहाँ पर मर्फी आता है और एलिस जल्दी से एक कोने में छुप जाती है। मर्फी अपना कंप्यूटर खोल के एक अडल्ट वीडियो प्ले करता है और वहीं पर मास्टरबेट करने लगता है। एलिस ये सब देखकर अपनी आँखों पर बिलीव नहीं कर पाती और वो अपनी आँखों को बंद कर लेती है। इसके बाद हम लोग क्रिस को देखते हैं, जो आकर एलिस से पूछता है कि तुम इतनी उदास क्यों हो, जिसके बाद ये दोनों वहीं पर बैठ करके बातें करने लगते हैं। लेकिन तभी अचानक एलिस क्रिस को किस करने लगती है और क्रिस भी उसका साथ देने लगता है। लेकिन थोड़ी देर बाद क्रिस उससे दूर हट जाता है और कहता है कि तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो, ये गॉड के प्लान के खिलाफ है। ये सब बोलने के बाद क्रिस यहाँ से चला जाता है और एलिस बहुत उदास हो जाती है। इसके बाद रात में सब लोग प्रार्थना कर रहे होते हैं तो एलिस यहाँ से उठ करके चली जाती है और सीधा एक बार में पहुँच जाती है। वहाँ वो बार के ओनर गीना से मिलती है। बार ओनर एलिस से पूछती है कि तुम इतनी उदास क्यों? एलिस कहती है कि जो लोग जैसे होते हैं वो दिखाते क्यों नहीं है। गीना समझाती कि ऐसा सब करते हैं। एलिस कहती है कि मैं तो अपनी छोटी छोटी गलतियों से भी डरती हूँ, क्योंकि मैं इसके कारण नर्क में चली जाऊँगी। गीना उससे कहती है कि मैं भी बचपन में एक स्ट्रिक्ट कैथोलिक स्कूल में पढ़ती थी और मुझे तुम्हारी फीलिंग अच्छे से समझ आ रही है। एलिस को गीना से बात करके बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद गीना एलिस से कहती है, आओ मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ। जाते हुए एलिस गीना से पूछती है, क्या तुम्हें सैलेड टोसिंग के बारे में पता है? ये सुनकर गीना हंसने लगती है। गीना उससे कहती है, लीकिंग समवन बट्स। ये सुनकर एलिस हैरान हो जाती है। उसके बाद एलिस अपने रूम में आती है। सुबह जब सब लोग ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं, तब मर्फी वेट के पास आता है और उसे अपने साथ ले जाता है। यहीं पर लोरा एलिस के पास आती है और उसे सॉरी बोलती है। लोरा कहती है कि मुझे ऐसा लगा था जैसे तुमने ही मर्फी के कंप्यूटर से अडल्ट चैट करी थी, लेकिन सच तो यह है कि वो वेट था, क्योंकि उसका बैंड कंप्यूटर के सामने मिला। लोरा फिर से एलिस को सॉरी बोलती है। एलिस कहती है कि कोई बात नहीं। फिर लोरा एलिस से कहती है, क्या तुम्हें पता है कि वेट एक गे है? एलिस कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, उसकी तो एक गर्लफ्रेंड है। लोरा एलिस को बताती है कि अब तक उन दोनों ने किस भी नहीं की है और इस बात को छुपाने के लिए उसने तुम्हारे बारे में सैलेड टॉसिंग की अफवाह फैलाई थी। तभी वेट सबके सामने आता है और कहता है कि प्लीज गॉड मेरी गलतियों के लिए मुझे माफ कर दो।
मर्फी सब लोगों से कहता है कि अगर तुम में से कोई कुछ भी कहना चाहता है तो वो अभी कह सकता है। तब एलिस उठती है और वो सबके सामने स्टेज पर जाकर के कहती है कि तुम लोग यहाँ पर जो कुछ भी सुनते हो, ज़रूरी नहीं है कि वो सब कुछ सच है। जब कोई तुम्हारे बारे में झूठी अफवाह फैलाता है तो तुम्हें बहुत बुरा लगता है। वो कहती है कि सभी के अपने अपने सीक्रेट्स होते हैं। अगर सभी लोग अपने सीक्रेट एक दूसरे को बता देंगे तो क्या बुरा हो जाएगा। सभी को एक दूसरे की पसंद का सम्मान करना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारे मन में कोई भी गिल्ट नहीं रहेगा। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। उसकी स्पीच सुनने के बाद यहाँ पर सभी लोग शांत हो जाते हैं। अब उन लोगों का स्पिरिचुअल प्रोग्राम खत्म हो चुका है और वो सारे लोग अपने अपने घर आ चुके हैं। अगले दिन एलिस स्कूल जाती है, लेकिन क्रिस उसे देखकर छुपने लगता है। एलिस उसके पास जाकर के कहती है कि तुम्हें मुझसे छुपने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कुछ भी लास्ट टाइम हुआ था, वो अब फिर कभी नहीं होगा और हम दोनों एक अच्छे दोस्त बन सकते हैं, जिसके बाद ये दोनों दोस्त बन जाते हैं। इसके बाद एलिस मर्फी के पास जाती है और कहती है कि मैंने एक वीडियो देखा था जिसमें दो लोग रोमांस कर रहे थे। मर्फी ये सुन के समझ जाता है कि एलिस किस वीडियो के बारे में बात कर रही है। एलिस फिर से ज़ोर देकर के कहती है कि मुझे पता है कि ऐसी वीडियो देखना पाप है, लेकिन फिर भी मैंने उसे देखा। क्या इसके लिए मुझे गॉड माफ़ करेंगे? ये सुनने के बाद मर्फी को अपने ऊपर गिल्ट फील होने लगता है, क्योंकि उसने भी अपने कंप्यूटर में अडल्ट फ़िल्म देखी थी। मर्फी उससे कहता है कि मुझे नहीं पता, ये तुम्हारे और गॉड के बीच की बात है। इसके बाद एलिस अपने घर आ जाती है और वो टीवी में टाइटैनिक मूवी का कार वाला सीन लगा के अपने अंदर उंगली करने लगती है और कुछ इस तरह से ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको एक लाइक ज़रूर देना और ऐसी इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। मिलता हूँ दोस्तों मैं आपसे अगली वीडियो में।